देखिए, जीवन में चिंताएँ बहुत होती हैं और ये चिंताएँ की जो रेखा होती है या संघर्ष की जो रेखाएँ होती हैं उनको हम राहु रेखा भी कहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि राहु रेखाएं कैसी होती हैं, कहाँ से आती हैं और जीवन में क्या-क्या ये इम्पैक्ट लेकर आती हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा लंबी भी नहीं होगी कि मैं आपको पूरा एक घंटा लेक्चर दे दूं। बहुत टू दी पॉइंट पर वीडियोस रहती हैं और आप लोग इसको सराहते भी हैं और बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हैं और अपने हाथ भेज रहे हैं और व्हाट्सएप कर रहे हैं मुझे और एनालिसिस मुझसे करा रहे हैं। तो आप अगर कराना चाहते हैं, आपका मन है अगर कराने का, तो आप इन दोनों चीज़ों पर मुझसे बात कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, एनालिसिस पेड रहते हैं और ये टेलीफोनिक एनालिसिस नहीं होता है, ये एक वॉइस नोट मैं आप लोगों को भेजता हूँ, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। देखिए, राहु का जो पर्वत होता है, पहले मैं मार्क करके बताता हूँ आपको कि राहु का पर्वत प्राय होता कहाँ है। राहु का पर्वत हमारा प्राय ये बीच में होता है। कुछ रेखाएं आपने देखा होगा, जैसे कि इस हाथ में भी आपको दिख रही हैं कि ये रेखाएं कुछ इस तरह से आपके बनती रहती हैं हाथ में। मंगल के आसपास ये रेखाएं हमारी बननी स्टार्ट होती हैं, क्योंकि ये जो पार्ट है ये हमारा वीनस का पार्ट है। एक बार मैं दूसरा एक कलर ले लेता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। ये हमारा वीनस का पार्ट है, ये हमारा चंद्रमा का पार्ट है और ये हमारा मंगल, मंगल बीच का, और हमारा ये भी मंगल। अब इसके बीच में राहु और यहाँ पर हमारा केतु हमें देखने को मिलता है। ये रेखाएं अगर आपकी लाइफ लाइन यानी कि जीवन रेखा को अगर टच नहीं कर रही हैं, उनसे दूर हैं, तो ये तो मैं मानूंगा कि आपको मानसिक द्वंद्व चल रहा है। और ये आप जब देखेंगे किसी के हाथ में तो 90% लोगों के हाथ में आपको देखने को मिलेगा। इवन जो लोग अरबपति और खरबपति भी होंगे ना, उनमें भी ये रेखाएं आपको देखने को मिलती हैं, क्योंकि हर आदमी के पास मानसिक परेशानियां होती हैं। ये रेखाएं लगभग लगभग जितने हाथ मैंने आज तक देखे हैं उसमें 95% लोगों के हाथ में मुझे मिली हैं। तो ये रेयर नहीं है, ये लगभग लगभग सभी के हाथों में पाई जाती हैं। लेकिन अगर जीवन रेखा से पहले हैं तो चिंताएं हैं, मानसिक द्वंद्व आपके चल रहे हैं। लेकिन अगर ये हृदय रेखा या जीवन रेखा को काटती हैं तब इसका क्या मतलब है, सारे मतलब आपको आज बताने वाला हूँ। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि आज का जो गोल है लाइक का, अगेन वो 1000 है। देखिए, अगर ये आपकी जीवन रेखा को काटती हैं तो कष्ट बढ़ते हैं। और ये जो रेखाएं होती हैं जो आप देख रहे हैं, ये, ये रेखाएं जि-, जितनी ज़्यादा गहरी होंगी और आपकी, आ, जितनी ज़्यादा ये लाइफ लाइन को आपको काटेंगी, तो लाइफ के उस पॉइंट पर, उस इवेंट पर आपको परेशानियां आएंगी। ये परेशानियां आर्थिक रूप से हो सकती हैं, मानसिक रूप से हो सकती हैं, आपके घर में कष्ट आ सकते हैं और आपकी चिंताएं यहाँ पर बढ़ सकती हैं। आर्थिक रूप से आपकी स्थिति बेहतर यहाँ पर नहीं होती हुई दिखाई दे रही है।
जितनी ज़्यादा गहरी होगी उसका इम्पैक्ट आपके जीवन में उतना ही गहरा होगा। साथ साथ मध्यम होगी तो आप याद रखेंगे कि ये समस्या मेरे साथ हुई थी और मैंने इस समस्या से इतने टाइम बाद निकला था। बिल्कुल हल्की है, विजिबिलिटी उनकी ना के बराबर है, आपको सूक्ष्मदर्शी लगाकर, मैग्नीफाइंग ग्लास लगाकर उसको देखना पड़ रहा है, तब आप कह सकते हैं कि हल्की फुल्की कुछ दिक्कतें आपके जीवन में चल रही हैं जिन पर आपका ध्यान नहीं है। लेकिन अगर मध्यम है और ज़्यादा गहरी है तो इम्पैक्ट हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेगा। अगर जीवन रेखा को काट रही हैं तो दिक्कतें हैं, लेकिन जीवन रेखा से आगे नहीं बढ़ रही हैं, वहीं पर रुक रही हैं, जीवन रेखा को काट दिया है तो दिक्कतें आपकी होंगी लेकिन कम होंगी। जितनी ज़्यादा आपकी राहु रेखाएं होती हैं उतने ज़्यादा आपके दिक्कतें बढ़ती हैं। सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से आपको दिक्कतें, कष्ट, मैं यहाँ पर वर्ड इस्तेमाल करूँगा, कष्ट आपको झेलने पड़ते हैं। अगर आपकी कोई राहु रेखा निकली यहाँ से और आपके यहाँ पर आपकी ये सन लाइन है, इसको यहाँ से काट रही है, तो ये मान सम्मान में क्षति देती है। अगर आपकी सोशल लाइफ ख़राब होने लग जाए, लोग आपकी बातों को रिकग्नाइज़ करने ना लगें, तो यहाँ पर दो बातें हैं। एक तो ये काट रही होगी, पहली बात, नहीं भी काट रही है तो आपको देखना होगा कि सूर्य पर्वत की स्थिति क्या है और आपकी राहु रेखाएं प्रोग्रेसिव हैं। अगर राहु रेखाएं प्रोग्रेसिव हैं टूवर्ड्स सूर्य पर्वत तो भी ये दिक्कतें यहाँ पर होती हैं। अगर कोई राहु रेखा आपके हृदय रेखा, ये आपकी हृदय रेखा होती है, हार्ट लाइन जिसे आप बोलते हैं, इसको काट रही है तो यहाँ पर आपको कष्ट होंगे, कष्ट होंगे, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, आपके घर में कोई क्षति हो सकती है, काफ़ी बड़े कष्ट आपको देखने को मिलते हैं। इसमें शारीरिक और मानसिक रूप से गहरा आघात लगने की आवश्यकता देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको पूजा का सहारा भी करना लेना पड़ता है। ये रेखाएं जितनी मध्यम और हल्की होंगी, प्रभाव आएगा जीवन में और निकल जाएगा। लेकिन अगर डार्क हैं, ब्राउन शेड में हैं, कालेपन पर हैं, तब ये इम्पैक्ट ज़्यादा देखे जाएंगे। अगर अगर घर में कोई बीमारी हुई है और रेखाएं हाथ में हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सजग होने की ज़रूरत है। अगर आपकी राहु रेखा आपकी भाग्य रेखा को भी काटती है, जैसे ये भाग्य रेखा हमारी सीधी चलती है और साथ-साथ आपकी जीवन रेखा को भी काट रही है, तो आप मान के चलिएगा कि आपको आर्थिक नुकसान ज़रूर होगा। आपका पैसा फंसेगा, आप कहीं इन्वेस्ट करेंगे तो फंसेगा, आपके बनता हुआ काम बिगड़ सकता है, ये सारी दिक्कतें आपके साथ होंगी।
आयु रेखा पर या कहूँ आपके जीवन रेखा पर राहु रेखाएं का इम्पैक्ट जितना ज़्यादा होगा, मान लीजिए इस तरह से यहाँ पर है और यहाँ पर वीनस में भी आपका नेट बन रहा है, जाल बन रहा है, तो जीवन में उतनी ज़्यादा आपको समस्याएं झेलनी पड़ेंगी। अब इनका उपाय क्या कर सकते हैं, उपाय भी तो बताना पड़ना ज़रूरी है। उपाय आप कर सकते हैं कि शिव जी की उपासना करें, मछलियों को दाना डालें और एक्वेरियम में भी आप डाल सकते हैं, और हनुमान जी की उपासना आप कर सकते हैं। इससे राहु शांत रहते हैं। आपको समय-समय पर मानसिक प्रताड़ना से बचने के लिए आपको रुद्राभिषेक का सहारा लेना चाहिए, महामृत्युंजय मंत्र का जाप घर में करना चाहिए। अगर घर में कोई बीमार है, कोई प्रॉब्लम में है, तो आपको इस तरह के, के दान करने चाहिए और मंत्र उच्चारण करने चाहिए। और शिव जी की उपासना मेरे हिसाब से सबसे अच्छी रहती है। मेरे पर्सनल जो एक्सपीरियंसेस हैं मैं उससे आपको बता रहा हूँ। हालांकि ये हर आदमी का अलग-अलग होता है, क्योंकि हम यहाँ पर बहुत कुछ नहीं समझा सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपकी राहु रेखा है तो आपको शनि पर्वत भी देखना पड़ेगा कि शनि पर्वत की स्थिति क्या है। शनि पर्वत तो डाउन नहीं है। अगर शनि पर्वत अच्छी कंडीशन में है तब उपाय थोड़े से अलग किस्म के हो जाएंगे, थोड़े हल्के उपाय हो जाएंगे। और मैं मानता हूं कि अगर शनि पर्वत आपका विकसित कंडीशन में है सेकंड फिंगर के नीचे, तो राहु रेखाएं भी उतनी ज़्यादा जो है इम्पैक्टफुल आपको नहीं होंगी। तो दोस्तों ये थी आज की एक वीडियो जिसमें मैंने आज आपको राहु रेखा और उसके प्रभाव बताए, आपको बताया कि ज़िंदगी में राहु रेखाओं का क्या खेल है। जैसे शुरू में ही कहा कि 90% केसेस में राहु रेखाएं होती हैं और मानसिक समस्याएं, आर्थिक समस्याएं जीवन का एक अभिन्न अंग है जिसमें दिक्कतें आती हैं। तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, bhatnagarabhi2411 मेरा हैंडल है। साथ साथ 9411848508 मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप उस पर भी मुझसे बात कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह मेरे साथ बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिएगा।